हेलो एवरीवन, मैं doctor Sagarika Chaudhary, MS general surgery scholar, और आज मैं आपको एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर या फिर डिसीजेज, एक कॉमन सी डिसीज़ है जिसको आप लोग बहुत कॉमन समझते हैं बट वो कॉमन नहीं होती, constipation के बारे में बताना चाहूँगी। Because constipation एक ऐसा रोग है जो आगे जाके सौ रोग उत्पन्न करता है और आज के टाइम में everybody is facing constipation because of low fibre diet या फिर डिहाइड्रेशन या फिर टाइम से नींद ना लेना। तो ऐसे ऐसे लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स होने लगे हैं जिससे बहुत डिसीजेज ऑक्योर होती हैं। तो constipation को हम आम सी भाषा में कब्ज बोलते हैं। ऑल्सो इसको हम आयुर्वेदा में रिलेट करते हैं आम से, मतलब अनडाइजेस्टेड फूड। तो अब ये क्या करता है, जब आपकी बॉडी में एक कॉर्नर में, आपके स्टमक के एक कॉर्नर में आम अनडाइजेस्टेड फूड पड़ा है तो वो पड़ा पड़ा क्या करेगा, अब वो जो उसका रस होता है जिसको हम आम रस बोलते हैं, जब वो लोअर एक्सट्रीमिटीज़ में जाता है, मतलब हमारे लोअर ऑर्गन्स में जाता है या फिर लोअर बॉडी पार्ट में जाता है, तो वो डिसीजेस करता है, जैसे अर्थराइटिस जिसको हम आमवात कहते हैं, है ना, या फिर गाउट हो गया, ये ऐसी ऐसी डिसीजेस करता है। एनल रीजन में जाएगा तो एक कॉमन सा कॉम्प्लिकेशन है जिसका मेन कॉज constipation होता है कि फिशर करता है, और फिशर बहुत जनरल से हर किसी को हो, हो ही जाता है because of hard stool. Constipation से हार्ड स्टूल होगा, हार्ड स्टूल से फिशर हो जाएगा। और जितनी भी एनोरेक्टल डिसीजेज हैं जैसे पाइल्स, फिस्टुला, फिशर, इन सब का मेन कॉज ही constipation होता है। ऑल्सो जब ये ऊपर मतलब अपर इसमें अपर बॉडी में जाएगा तो ये रेस्पिरेटरी डिसीजेज या फिर digestive system related diseases, acidity, ये सब कॉज करता है। अब इससे बचना कैसे है, मेन जो चीज़ है कि इससे बचना कैसे है, तो आपको अपने आप को हाइड्रेटेड रखना है, अपना वाटर इंटेक अच्छा रखना है, अपनी बॉडी के हिसाब से, बॉडी वेट के हिसाब से वाटर इंटेक रखिए। दूसरा, फाइब्रस डाइट लीजिए, जैसे ओट्स हो गए, दलिया हो गया, या फिर इतने सारे फ्रूट्स आते हैं, फाइब्रस फ्रूट आते हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स अपनी डाइट में ऐड करिए। थर्ड, आप जब भी खाना खाते हैं उसके बाद वॉक ज़रूर इंक्लूड करिए, क्योंकि physical activity is much and more important. उसके बाद मैं आपको एक जनरल सी ड्रिंक बता सकती हूँ जो कि बहुत वैसे भी मेरे लिए तो टेस्टी है, I don't know about you. तो आप एलोवेरा, आंवला और गिलोय ये सुबह एम्प्टी स्टमक ले सकते हैं, ये आपकी बॉडी को इक्विलिब्रियम में रखता है और कोई डिसीजेज इतनी ईजिली नहीं होने देता। उसके बाद अजवाइन, सौंफ, सौंफ दीपन पाचन करता है, ये आप अपने डेली शेड्यूल में ऐड कर सकते हैं। अच्छा मैंने जनरली देखा है कि लोग त्रिफला ले लेते हैं, हर घर में त्रिफला मिलता है, लेकिन मैं स्पेशली मेंशन करूँगी कोई भी आयुर्वेदा ड्रग या कोई भी आयुर्वेदा फॉर्मुलेशन लेने से पहले आस्क टू अ आयुर्वेदा वैद्य और कंसल्टेंट कि ये मैं ले लूँ या नहीं, क्योंकि ये सब फॉर्मुलेशन आपके दोष और आपकी प्रकृति के हिसाब से दिए जाते हैं। अब किसी की प्रकृति वात पित्त कफ, अगर किसी की पित्त प्रकृति है तो उसको त्रिफला लेने से डायरिया भी होता है, तो फिर आयुर्वेदा को बदनाम करने लगते हैं लोग, अरे इससे तो मुझे डायरिया होने लगा, क्योंकि आप पूछ के ले ही नहीं रहे हो। तो कोई भी आयुर्वेदा ड्रग और फॉर्मुलेशन लेने से पहले please ask to a doctor कि ये मैं ले लूँ, मैं constipation फील कर रहा हूँ या मैं और भी क्या कर सकता हूँ। We are always available for you. और अपना constipation से ध्यान रखिए। ये एक ऐसी डिसीज़ है जो बहुत सारे, मैं कुछ ही डिसीज़ेज़ अभी बता पाई हूँ, लेकिन बहुत सारे डिसीज़ेज़ ये कॉज करता है और मेन कॉज ही जिनका constipation होता है। और सभी लोग अपना ध्यान रखिए। Thank you and have a nice day.